नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कृषि कानूनों को वापस लेने का ऐलान किया है, तब से यूपी के chief minister Yogi Adityanath action में आ गए हैं। आज उन्होंने एक ऐसा ऐलान किया है जो विपक्षियों और उन लोगों के दिलों के अंदर दहशत पैदा कर दिया है जिन लोगों ने ये सोच रखा था कि जिस हिसाब से कृषि कानून को वापस लिया गया वैसे ही CAA या NRC या फिर आर्टिकल 370 या यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर के वो देश में आंदोलन करेंगे और सरकार झुक जाएगी। ऐसे लोगों को योगी आदित्यनाथ ने आज साफ-साफ चेतावनी दे दी है और उनको क्यों सामने आकर के ये बयान देना पड़ा उसे समझना और राजनीति के नाम पे, आंदोलन के नाम पे, प्रोटेस्ट के नाम पे, डेमोक्रेटिक राइट्स के नाम पे किस तरह की साजिशें उत्तर प्रदेश में रची जा रही है उसे आप सुनेंगे तो आप भी दंग रह जाएंगे। योगी आदित्यनाथ ने क्या कहा? उन्होंने असदुद्दीन ओवैसी को साफ-साफ चेतावनी दी है कि हैदराबाद से आकर यूपी के अंदर माहौल खराब करने की आवश्यकता नहीं है। अगर माहौल खराब करने की कोशिश की गई, अफवाह फैलाने की कोशिश की गई और उपद्रव मचाने की कोशिश की गई तो किसी को छोड़ा नहीं जाएगा, बहुत ही कड़ी कार्रवाई की जाएगी। एक तरह से उन्होंने कह दिया कि ये जो CAA के नाम पे ओवैसी धमकी दे रहे हैं कि यूपी के अंदर प्रोटेस्ट किया जाएगा, फिर से Shaheen Bagh 2 बनाया जाएगा, तो योगी आदित्यनाथ ने एक तरह से कह दिया है कि भीड़ इकट्ठी करो तो मैं डंडे से तुम्हारा इलाज कर दिया जाएगा। This is what he has said. शब्द ये नहीं है लेकिन मतलब यही है कि अगर कोई उपद्रव करने की कोशिश करेगा, उत्तर प्रदेश में ये धरना प्रदर्शन का कार्यक्रम फिर से शुरू हुआ CAA NRC के नाम पे, तो पुलिस इस बार किसी को माफ नहीं करने वाली है। क्यों ये बयान देना पड़ा? क्यों ये अचानक से हिंदुस्तान के अंदर में विपक्षी पार्टियां खास करके और मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस वो सड़कों पे आने की बात कर रहे हैं, धमकी दे रहे हैं, चेतावनी दे रहे हैं, इसे समझना जरूरी है। कल जो बड़ी खबर एक आई और ये अपने आप में हैरतअंगेज खबर थी कि अचानक से मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के लोग सामने आ जाते हैं, कहते हैं कि ये जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है इसको लगन लागू नहीं होने दिया जाएगा। भाई यूनिफॉर्म सिविल कोड की कोई कोई बातचीत है? कहीं कोई चर्चा चल रही है?
आप अचानक से इस तरह के कंट्रोवर्शियल मुद्दे को चुनाव के वक्त ही क्यों उठा रहे हो? क्या आप चाहते हो कि भाई हिंदू मुसलमान इस हिसाब से बढ़ जाए चुनाव से पहले कि ताकि कुछ लोगों की राजनीति चमक सके? कोई मुद्दा हो, कोई बातचीत हो, कहीं कोई घोषणा हो, उसके बाद विरोध हो, तब तो बात समझ में आ रहा है। ये बार बार इस तरह की चीजें अब पूरे यूपी के अंदर खबर ये आ रही है कि जो त्रिपुरा में जो अफवाह फैलाई गई कि सात सात आठ आठ मस्जिदों को जला दिया गया, वहां मुसलमानों के ऊपर अत्याचार हो रहा है, उसको लेकर के महाराष्ट्र में आगजनी हो गई, बवाल मच गया। यही कार्यक्रम दोहराने की कोशिश उत्तर प्रदेश में की जा रही है। और इसके अलावा एक चीज और जो बड़ी बात, जो ओवैसी अचानक से उनका जो नींद उनकी टूटी है और CAA और NRC को लेकर के जो बवाल मच रहा है, यह अनायास नहीं हो रहा। ये जमीयत उलमाए हिंद के जो चीफ्स हैं, चाचा और भतीजा, मद, दोनों मदनी साहब, इन दोनों ने कह दिया आकर के कि भाई जिस हिसाब से किसानों के कानूनों को, कृषि कानूनों को वापस लिया गया है, CAA भी वापस लिया जाए। कोई और सामने आकर के ये धमकी दे रहा है कि CAA को लागू किया गया तो हम भी सड़कों पे आ जाएंगे, हाईवे जाम कर देंगे, लखनऊ को पंगु बना दिया जाएगा। अब सवाल ये उठ रहा है कि अगर CAA का कानून आएगा तो, तो महाराष्ट्र में भी लगेगा, राजस्थान में भी लगेगा, दिल्ली में भी लगेगा। ये सारे लोग यूपी में ही आंदोलन करने की बात क्यों कर रहे हैं? मतलब बिल्कुल साफ है कि कहीं ना कहीं विपक्षी पार्टियों ने यह सोच रखा है कि चुनाव से पहले यूपी के अंदर अफवाह की राजनीति शुरू करनी है। यूपी को सुलगाने का एक नया अध्याय शुरू होने वाला है। आप देखिए कि किस हिसाब से कहीं कोई सुगबुगाहट नहीं है। किसान आंदोलन फेल हो चुका, किसान आंदोलन के साथ लोग नहीं है। राकेश टिकैत ने लखनऊ में महापंचायत की, वह महापंचायत कब, जब कानूनों को वापस ले लिया गया, लोगों को यह लग रहा था कि वहां पे किसान जो आएंगे सेलिब्रेट करेंगे। ये कुछ पॉलिटिकल कार्यकर्ताओं के अलावा वहां कोई नजर नहीं आया। फ्लॉप शो था ये पूरा का पूरा। दस हजार लोग भी उस महापंचायत में नहीं थे। और जब यह आंदोलन चल रहा था, जब पंचायत के चुनाव होने वाले थे, उस समय वेस्टर्न यूपी में महापंचायत में संख्या काफी हुआ करती थी। इस बार कोई फोटो शेयर नहीं हो रहा, मीडिया में नहीं दिखाया जा रहा, इतने सारे लोग आ गए।
सारे फोटोग्राफर्स अपने कैमरे को लेकर के गए हुए थे, ये लुटियन मीडिया लखनऊ में मौजूद थी, लेकिन तमाशा वो देखने गए थे, लेकिन तमाशा ही नहीं हो पाया। खाली हाथ वापस आए। तो उसके बाद आज खबर ये आ रही है कि कांग्रेस पार्टी इस किसान बिल को लेकर के बाकायदा एक स्ट्रेटजी मीटिंग कर रही है। अब स्ट्रेटजिक मीटिंग किसान आंदोलन के ऊपर क्या होगा नहीं होगा वो बात अलग है। किसान आंदोलन का राजनीतिक फायदा कोई विपक्षी नहीं उठा पाएगा, यही सबसे बड़ी इनकी चिंता है। और इसलिए इन लोगों ने यह तय किया है कि अब मुस्लिम पॉलिटिक्स को, कि अराउंड 20% वोट्स हैं यूपी के अंदर मुसलमानों के, उसको किस तरीके से एक पेंट किया जाए, अफवाह की राजनीति की जाए कि ताकि पूरी तरीके से योगी आदित्यनाथ और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ एक माहौल तैयार हो सके। अब इनकी रणनीति यह है कि प्रधानमंत्री मोदी ने जब से ये तीन कानूनों को वापस लेने का ऐलान किया है, भारतीय जनता पार्टी के हार्डकोर समर्थक जो थे वो भारतीय जनता पार्टी से नाराज हो गए। इतने नाराज हो गए कि वो प्रधानमंत्री के लीडरशिप के ऊपर अब उनका भरोसा हट गया है। ये इनके दिमाग में चल रहा है और इसको किस हिसाब से और पूरा किया जाए कि आप फिर से लोगों को इकट्ठा करें, सरकार गोलियां चलाएंगी नहीं, सरकार उनको भगाएंगी नहीं, तो एक बवाल अलग से मचेगा, मुस्लिम वोट पोलराइज होगा और हिंदू भारतीय जनता पार्टी को इसके लिए दोष देंगे। अब ये एक ऐसा कैच 22 सिचुएशन क्रिएट हो गया। इसलिए अभी तक जब से पिछले 4-5 महीनों से योगी आदित्यनाथ बिल्कुल ही पोलाइट होकर के अपने भाषणों को दे रहे थे, अपने ओरिजिनल फॉर्म को उन्होंने छिपा कर रखा हुआ था, वो ज्यादा एग्रेसिव भाषण नहीं दे रहे थे। ओवैसी की एंट्री होती है, मदनी की एंट्री होती है, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज और मुस्लिम संगठन इस तरह की चुनौतियां देना शुरू करते हैं, तो योगी आदित्यनाथ को यह लग गया कि ये बैकफायर करेगा। और ये जो राजनीति का तापमान जो बढ़ाया जा रहा है उसको टैकल करना भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ी मुश्किल, एक चुनौती बनकर उभर रहा है। इसलिए योगी आदित्यनाथ सामने आकर के उन्होंने साफ-साफ कह दिया कि उपद्रव मचाने वालों को बहुत कड़ाई के साथ इस बार डील किया जाएगा। अब दिक्कत यह आ रही है कि जो विपक्षी पार्टियां हैं उनको यह समझ में ही नहीं आ रहा है कि यह किसान आंदोलन तो इतना बड़ा चला, फसल काटने का जब वक्त आया तो प्रधानमंत्री मोदी उनकी फसल के ऊपर ही कुछ गड़बड़ करके निकल गए। किसी ने यह नहीं सोचा था कि प्रधानमंत्री मोदी तीन तीन कानून, तीनों कानूनों को वापस ले लेंगे, उनकी मांग को पूरी कर देंगे। अब इसलिए ये लोग कह रहे हैं कि कोई साजिश है, कोई बहुत बड़ा चीज होने वाला है, कोई नया दांव खेला जाएगा। और इसलिए सारे लोग इस उधेड़ बुन में फंसे हुए हैं कि सरकार अगला कदम क्या लेगी। लेकिन जो भी कदम लेगी, एक बात तो तय है, योगी आदित्यनाथ ने आज साफ-साफ कर दिया कि जिन लोगों के दिमाग में यह कंफ्यूजन पैदा हो गया है कि Shaheen Bagh टू फिर से शुरू हो सकता है या ओवैसी वहां फिर से धरना प्रदर्शन और अफवाह की राजनीति शुरू करने वाले हैं, या फिर यूपी के अंदर त्रिपुरा के नाम पे कोई महाराष्ट्र की जैसी का प्रोटेस्ट, कोई जुलूस, कोई आगजनी, कोई हिंसा भड़काने की कोशिश करेगा, तो योगी आदित्यनाथ इलेक्शन को तो ताक पे रखकर वो एक्शन में आएंगे और उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। इससे भारतीय जनता पार्टी को आज, उनके समर्थकों को आज, उनके वोटरों को आज एक ढाढ़स, एक हिम्मत आई होगी कि चलो कम से कम एक लीडर तो है जो दूध का दूध, पानी का पानी और राफ साफ पब्लिक में आकर के बोल रहा है। अन्यथा जिस हिसाब से ये किसान आंदोलन में गुफअप हुआ है, जिस हिसाब से देशद्रोहियों, खालिस्तानियों और देश को तोड़ने वाली शक्तियों का जो मन बढ़ा है, उनका जो मनोबल बढ़ा है, उसको चेक करना ये सरकार की जिम्मेदारी बन गई है। खबर ये आ रही है कि पार्लियामेंट सेशन के शुरुआत में ही कृषि कानून के ऊपर सरकार कुछ बहस करेगी, उस पर कुछ बातचीत के लिए भी समय निकालेगी और पार्लियामेंट के अंदर ही कृषि मंत्री ये बताने जा रहे हैं कि किन कारणों से इन कानूनों को वापस लिया गया है। अब वो कारण क्या है, प्रधानमंत्री क्या बताते हैं, गृह मंत्री क्या बताते हैं, उससे एक बात तो साफ हो जाएगा कि किस वजह से, कि क्या ये प्रेशर की वजह से, इस आंदोलन की वजह से, ये पॉलिटिकल पार्टी, ये फर्जी किसानों की वजह से, या फिर कोई इंटरनल या एक्सटर्नल थ्रेट जो भारत के सामने साफ-साफ खड़ा दिख रहा है, उससे निपटने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने फैसला लिया। हमारी नज़र बनी हुई है इन तमाम खबरों पे। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।